असली प्रश्नों में बाकी सब प्रश्नों बेकार है। चुप हो जाओ तो देखो तुम पहुँच गए वही जगह जहाँ हिंदू भी पहुँचता है और मुसलमान भी पहुँचता है। तमाम चुप होने वाला एक ही जगह पहुँचता है। प्रश्न में लोग मन से उलझ जाते हैं, जो कभी ना सुलझता। खुदा है क्या नहीं है, मिलता क्या नहीं नहीं मिलता क्या नहीं, वो दुनिया क्यों बनाया, बनाया तो शैतान को क्यों बनाया, क्या कोशिश करना चाहिए खुदा को पाने के लिए। मैं कहता हूँ यहाँ कुछ नहीं करना, छोड़ दो कोशिश, छोड़ दो, सब हो रहा है, तुम सिर्फ गावा बन जाओ। उनको कोशिश करना पाने के लिए, कोशिश करना ही उनको जो मैं खुदा को पाऊँ, खोना है। रब को अगर पाना है ये मूर्खता छोड़ दो। रब तो तुम्हारे उस खुलिया को भी खबर रखता है जिसको तुम खबर नहीं रखता, ज़िंदगी भर कभी भी खबर नहीं लिया, कभी भी खबर नहीं लेते हो। अल्लाह उस खुलिया का भी खबर रखता है, वो तुम्हारे साइरक से भी करीब है। बस तुम रजामंद हो जाओ, होश दरदम हो जाओ, सवालों का सिलसिला ख़त्म करने का ही नाम मुराकबा है। सवालों का सिलसिला ख़त्म कर दो, उसका ही नाम मुराकबा मुशाहिदा है। ध्यान करना, मेडिटेशन करना, ये सब कहता है। सांसों की आनी जानी पे ध्यान करना, सांसों की आनी जानी के नूर से, सांसों की आनी जानी से जो नूर पैदा होता है, उस नूर के नुजुल को होश के साथ सफ़र करना है। इबादत कुछ करने की कोशिश गुनाह है, इबादत में कुछ करने की कोशिश गुनाह है, गुनाह हो जाता है। उस पर गौर फिक्र करना ही इबादत है। हर सफ़र में अंदर के तरफ जाके देखोगे मैं नहीं हूँ, हूँ मैं नहीं, वहाँ पे मैं नहीं हूँ कि सब कुछ ना पाओगे, वहाँ पे कुछ भी ना पाओगे। जो होना है वो तुम्हारे साथ हो जाता है। तुम्हारे हक जो है वो तुम्हारा सोचने में, सोचने से पहला हो जाता है। तुम्हारे हक में जो भी है वो सोचने से पहला हो जाता है, मिल जाता है। हम सब सुख के ख्वाहिशमंद हैं, दुख व पीड़ा के इनकार कर रहे हैं, इसलिए हम सब चुनाव में फंसे हुए हैं। अच्छा और बुराई क्या है, इनसे ऊपर भी तीसरा मकाम है निजात, हिदायत, विलायत कहता है उसे, जिसके पास खुशी में या दुख में एक ही हालत है, वो कुछ भी नहीं है। कुछ भी नहीं होते हुए भी उनके पास सब कुछ है। समझो इस बात को। वो इस नफ्सानियात की दुनिया में होते हुए भी ख्वाहिशात के ऊपर है, ख्वाहिशात से ऊपर है वो इंसान। नफ्सानियत का दुनिया में होते हुए ही होते हुए भी ख्वाहिशात से ऊपर है, क्योंकि नफ्स ख्वाहिशात नहीं होते हुए भी वो सब कुछ पा जा रहा है। वो सब कुछ पा जाएगा, क्योंकि वो गहराई में उतर चुके, अपने आप को पा गए, पायदार हो गए। वो कुछ नहीं करते हुए, वो कुछ नहीं करते हुए भी सब कुछ कर गए। होश दर्दम में उन, उन्हें पता हो गया, उन्हें पता हो गया सब कुछ मेरा अंदर मौजूद है, तभी तो बाहर में भी है। मैं आपका साया हूँ, मैं आपका साया हूँ, मेरा आपका राज है, जो उभर के आता है फिर छुप जाता है, फिर से एक नहीं एक नई राज मेरा में उभरने के लिए। मतलब मेरा अपना राज है, मैं आपका साया हूँ, मेरा जो दावा करता हूँ वो आपका राज है, जो उभार के आता है फिर छुप जाता है, क्योंकि फिर से एक नई राज उभारने के लिए। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। वो बड़ा बादशाह है।